Season four episode twelve start होता है और हमें दिखती है कि स्काइलर पैकिंग कर रही होती है। मरी ने सब DEA एजेंट स्काइलर के घर पर भेजे हुए होते हैं वॉल्टर की सब फैमिली को ले जाने के लिए। फिर स्काइलर वॉल्टर को बोलती है कि तुम्हें भी यहाँ से अब चलना चाहिए। तो वॉल्टर बोलता है कि ये एक चॉइस नहीं है, मुझे ही मारने गस के आदमी आने वाले हैं, अगर मैं तुम्हारे साथ रहूँगा तो कुछ भी नहीं फ़र्क पड़ेगा, अगर वहाँ डी एजेंट हो तो भी वो हम हम सबको वो मार देंगे, हम सब डेंजर में होंगे। तो इसलिए वॉल्टर उसके साथ नहीं आ रहा होता। फिर स्काइलर उसे बोलती है कि क्या दूसरा कोई वे नहीं है? तो वो स्काइलर को बोलता है कि एक था, पर अब वॉल्टर के पास उतने पैसे नहीं है कि वो किसी आदमी को पे कर सके उसको गायब करने के लिए, तो अब उसके पास कोई भी वे नहीं है। और फिर स्काइलर और उसके बच्चे वहाँ से चले जाते हैं। वो Hank को कॉल कर कर बोलता है कि मुझे कार वॉश रन करना है, अगर मैं ऐसे तुम्हारे घर आ जाऊँ तो कार वॉश को कौन ध्यान देगा। वो उससे ये भी पूछता है कि मुझे क्या खतरा हो सकता है, तो Hank बोलता है कि हाँ तो तुम कार वॉश पर रह सकते हो। फिर नेक्स्ट सीन में हमें मरी दिखाई गई है और वो स्काइलर को बोल रही होती है कि वॉल्टर को भी आना चाहिए था। वॉल्टर जूनियर भी बोल रहा होता है कि उसे यहाँ आना ही चाहिए, वो खतरे में है और वो ऐसे अभी भी वो बिजनेस नहीं कर सकते, ये सब चीज़ों के बारे में वो अब नहीं सोच सकते। फिर Hank बोल रहा होता है कि ये जो थ्रेट वगैरह है ये सब फालतू की चीज़ें हैं, ये कुछ इतना सीरियसली वगैरह नहीं है। वो फिर अपने पार्टनर को बताता है कि मैं जो मेरी फ्री टाइम जैसे स्पेंड कर रहा था वो किसी को पसंद नहीं आया, यानी कि Hank जो गस पर नज़र रख रहा होता है, सब चीज़ें कर रहा होता है, उन सब चीज़ों के बारे में वो अपने पार्टनर को बता देता है। उसका पार्टनर को बोलता है कि जो लॉन्ड्री है उसमें हंड्रेड परसेंट मैथ लैब है। वो अपने पार्टनर को बोलता है कि तुम्हें वहाँ जाकर कुछ पता करना चाहिए। उसका पार्टनर बोलता है कि अगर वहाँ कुछ होगा भी फिर भी हमें वारंट लेना पड़ेगा और तुम्हारा जो सस्पिशन है वो इतना स्ट्रांग नहीं है जिससे हम एक्ट कर पाए और हम डायरेक्टली वहाँ जाकर उनके डोर पर खटखटाए और वहाँ जाकर हम इन्वेस्टिगेशन करें, हमें वहाँ जाकर सर्च करने का वारंट भी नहीं मिलने वाला। तो Hank उसे बोलता है कि गुड ओल्ड वेज का क्या हुआ? वो उसे बोलता है कि डायरेक्टली जाओ और कुछ क्वेश्चंस आस्क करो और तुम वहाँ से कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन तो लेकर निकाल ही सकते हो और उससे तुम फिर आगे जा सकते हो। फिर उसका पार्टनर लॉन्ड्री में पहुंच जाता है। लॉन्ड्री का जो मैनेजर होता है वो उसे बोलता है कि कुछ प्रॉब्लम है, तो Hank का पार्टनर बोलता है कि कोई भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं है। Hank का पार्टनर फिर उसे एक स्टोरी सुनाता है। वो बोलता है यूनाइटेड स्टेट के एक जो सेनेटर है उनका जो लड़का है वो वो पकड़ा गया था कोकेन करते हुए। वो जब कोकेन करते हुए पकड़ा गया तो उसने इस जगह का पता दिया है। वो बोल रहा था कि यहाँ वो कोकेन कुक हो रहा है, तो इसलिए हम अब इस प्लेस को छानने आए हैं। वो उसे बोलता है कि ये एक बहुत ही ऑफ चांस है कि यहाँ हमें कुछ भी मिलेगा।
वो कुछ भी फेंक रहा था और इसलिए हमें सिर्फ ये हमारी ड्यूटी है, तो इसलिए हम इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आए हैं। तो वहाँ का मैनेजर बोलता है कि यहाँ जो ओनर है मुझे उससे परमिशन लेनी पड़ेगी और ओनर ज़रा आउट ऑफ टाउन है, तो इसलिए मैं आपको इसको इन्वेस्टिगेट करने की परमिशन नहीं दे सकता। फिर Hank का पार्टनर बोलता है कि अगर हम वारंट लेकर आए तो तुम्हें पूरा बिजनेस बंद करना पड़ेगा और पूरे दिन के लिए तुम्हें ये सब बंद करना पड़ेगा। तो अगर तुम अभी मुझे इन्वेस्टिगेट कर, करने दो, हम दो ही लोग हैं, तो तुम्हें अपना बिजनेस भी बंद नहीं करना पड़ेगा और हम इन्वेस्टिगेशन करके चले भी जाएंगे, तुम्हें उतना ट्रबल भी नहीं होगा। फिर मैनेजर उन लोगों को एक लुक लेने के लिए हाँ बोल देता है। फिर वो दोनों एक डॉग लेकर पूरे फैक्ट्री में फिरते हैं, उन्हें कुछ भी नहीं मिलता, पर Hank के पार्टनर ने बहुत सारे इमेजेस उस जगह के ले लिए होते हैं। जो मैनेजर होता है वो Jesse को भी कॉल कर देता है कि अब वो जो मैथ कुक कर रहा है वो सब मशीन्स वगैरह बंद कर ले। तो Jesse सब मशीन्स बंद कर लेता है। जब Hank का पार्टनर वहाँ से चला जाता है तो फिर से कुकिंग स्टार्ट हो जाती है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें गस Jesse से बात करता हुआ दिखता है। वो बोलता है कि वॉल्टर का जो ब्रदर इन लॉ है वो अब इस लॉन्ड्री तक पहुंच गया। वॉल्टर ये सब ट्रबल क्रिएट कर रहा है, क्या अब भी तुम उसे नहीं मारना चाहते? तो Jesse बोलता है नहीं, हम वॉल्टर को नहीं मार सकते, अगर वॉल्टर को कुछ हुआ तो मैं भी ये काम नहीं करूँगा। Jesse अब भी उसके डिसीजन पर फर्म रहता है। Jesse वॉल्टर को कॉल कर रहा होता है पर वॉल्टर उसका फ़ोन नहीं उठाता। फिर उसको पता चलता है कि सॉल ने उसके फ़ोन पर बहुत सारे मैसेज छोड़े हुए होते हैं। सॉल उसे अपने ऑफिस में आने के लिए बोलता है। जब Jesse सॉल के पास आता है तो सॉल का जो सिक्योरिटी गार्ड होता है वो उसके पॉकेट्स वगैरह चेक करता है। फिर सॉल उसे अंदर आने के लिए बोलता है, उसके सिक्योरिटी गार्ड को बोलता है कि तुम्हें Jesse को चेक करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जब Jesse अंदर आता है तो सॉल सब पैकिंग कर रहा होता है। सॉल उसको बोलता है कि तुम्हारे जो सब पैसे हैं वो मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। गस अब वॉल्टर को मारने वाला है और मैं भी डेंजर में हूँ, तो मैं यहाँ से भाग जाने वाला हूँ। तो तुम्हारे पैसे मुझे देने थे इसलिए मैंने तुम्हें यहाँ बुलवाया है। वो उसे ये भी बताता है कि गस ने वॉल्टर की सब फैमिली को मारने की धमकी दी है और वो सब अब पुलिस के प्रोटेक्शन में है। Jesse जब नाइट में अपने घर पर होता है तो उसे एंड्रिया का कॉल आता है। जो Brock, एंड्रिया का जो सन होता है Brock, वो हॉस्पिटल में होता है। जब वो हॉस्पिटल पहुंचता है तो एंड्रिया उसे बताती है कि सुबह तो वो ठीक था, वो हंसता खेलता था, पर अचानक उसे कुछ हो गया और वो अब हॉस्पिटल में होता है। जब Jesse बाहर आता है और उसकी सिगरेट निकालता है तब उसे पता चलता है कि जो राइसिन था जो वॉल्टर ने उसे दिया था गस को मारने के लिए, वो जिस सिगरेट में उसने रखा था अब वो गायब है। Jesse बहुत ही डर जाता है और फिर वो डायरेक्टली जाकर एंड्रिया को बताता है। वो बोलता है कि तुम्हें डॉक्टर को बताना चाहिए कि जो पॉइजनिंग हुई है वो राइसिन की वजह से हुई है।
वो उसे एक्सप्लेन नहीं करता और वहाँ से फिर वो चला जाता है। वॉल्टर घर में बहुत ही पैरानॉइड होकर बैठा हुआ होता है। फिर जेसी वहाँ आता है। वॉल्टर जेसी को सब बताता है कि कैसे गेस गस ने उसे थ्रेटन किया है कि उसकी सब फैमिली को गस मार देगा। वॉल्टर जेसी को ये भी बोलता है कि गस अब किसी को भेजेगा और मुझे मार देगा। फिर जेसी वॉल्टर पर गन तानता है और बोलता है कि तुमने जो किया है वो बहुत ही गलत किया है, यानी कि ब्रॉक को पॉइजन वॉल्टर ने ही दिया, ऐसा वो फिगर आउट उसने किया होता है। वो बोलता है कि जब मैं सॉल के पास गया था मुझे उसके सिक्योरिटी गार्ड ने चेक किया था, वही उसने वो पॉइजन मुझसे ले लिया और ब्रॉक को उसने पॉइजन कर दिया होगा। वॉल्टर बोलता है कि मुझे इस तरह की कोई भी आइडिया नहीं है, तुम्हें लगता है कि मैं ये सब कर सकता हूँ, मुझे बच्चों को मारना अच्छा नहीं लगता। फिर वो उसे बोलता है कि क्या तुम किसी को जानते हो कि जिसको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होती बच्चों को मारने के लिए। वो गस की बात कर रहा होता है। वॉल्टर फिर उसे समझाता है कि मुझे मारने के लिए तुम ही एक बेस्ट ऑप्शन हो गस के लिए, इसलिए उसने ब्रॉक को पॉइजन किया और तुम्हें भड़काया और अब तुम मुझे मारने आओगे, वो सब ये सब उसे पता था। वो हमेशा टेन स्टेप्स हमसे अहेड था और इसलिए अब तुम यहाँ आए हो मुझे मारने के लिए। अगर तुम्हें लगता होगा कि मैंने ब्रॉक को मारा है तो तुम मुझे अभी मार दो। और फिर वो ड्रामेटिकली जेसी की गन उसके सर पर रख लेता है। फिर वो दोनों एक प्लान करते हैं और जेसी वहाँ से चला जाता है। जेसी जब फिर से हॉस्पिटल में आता है तो उसको नर्सेस वगैरह होती है, वो ब्रॉक को मिलने नहीं दे रही होती। एंड्रिया भी उसे अंदर नहीं आने देती। फिर वो रात हॉस्पिटल में ही बिताता है एक काउच पर बैठे हुए। फिर नेक्स्ट दिन गस का आदमी उसे आकर बोलता है कि मैंने बैच नई स्टार्ट कर दी है मैथ कुक करने के लिए, तो अब तुम्हें चलना चाहिए, मैथ कुक करना चाहिए। तो जैसे उसे बोलता है कि नहीं, मैं जब तक ब्रॉक ठीक नहीं हो जाता तब तक मैं कभी मैथ कुक नहीं करने वाला। वो उसे जाने के लिए बोलता है। वो उसे जब ज़बरदस्ती करता है तो जैसे तमाशा खड़ा कर देता है और फिर गस का आदमी वहाँ से चला जाता है। जब वॉल्टर घर में होता है, as according to the plan Walter एक बॉम्ब बना रहा होता है। जो बॉम्ब वो बनाता है वो अब वर्क भी कर रहा होता है। जेसी से मिलने फिर से गस का आदमी आता है और बोलता है कि अब तुम्हें गस मिलने आया है। गस उसे आकर बोलता है कि मैं यहाँ बिजनेस रन कर रहा हूँ, तो मुझे एक कोटा चाहिए होता है मेरे बिजनेस को सक्सेसफुली रन करने के लिए। पर जेसी उसे बोलता है कि ये एक मेरा फैमिली प्रॉब्लम है और मैं अभी कुक करने ही नहीं वाला। वो फर्म होता है। तो गस उसे बोलता है कि जो बैच हमने अब स्टार्ट की है वो अभी हंड्रेड परसेंट रुइंड है ना। तो जेसी बोलता है कि वो अब रुइंड हो चुकी है और अब हम इसका कुछ भी नहीं कर सकते। तो गस बोलता है कि तुम अब रेस्ट करो और नेक्स्ट वीक जब तुम्हें अच्छा लगे तो तुम आ जाना और हम फिर से कुकिंग स्टार्ट कर देंगे।
गस जब पार्किंग लॉट में जाता है और अपनी गाड़ी को देखता है तो फिर उसे कुछ शक हो जाता है। वॉल्टर ने उसकी गाड़ी में एक बॉम्ब रखा हुआ होता है और इस तरह से वो गस को मारने वाला होता है। ये जेसी और वॉल्टर का एक प्लान होता है, पर गस को अब शक हो गया है तो वो बाहर सब देखता है कि कोई उस पर नज़र रख रहा है या नहीं। फिर गस वहाँ से चला जाता है। गस वो रिस्क लेने के लिए रेडी नहीं होता। वॉल्टर भी नेक्स्ट बिल्डिंग से ही गस को देख रहा होता है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।